Hello students, welcome to our YouTube channel. आज के वीडियो में हम नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करने वाले हैं, जिसमें हम पीडियाट्रिक नर्सिंग से रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं और आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ रेड बटन पर क्लिक कर लीजिए और हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। और यदि आप M P N H M staff nurse के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की पीडीएफ परचेज करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर कॉन्टैक्ट करके आप पीडीएफ परचेज कर सकते हैं। ये तो हम क्वेश्चंस डिस्कस कर लेते हैं। जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, क्वेश्चन में पूछा गया है a baby should be monitored for bronze baby syndrome when he is on. यहाँ पर पूछा गया है कि एक बेबी है जिसे हमें मॉनिटर करना है कि बेबी को जो है ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम ना हो जाए, क्योंकि जो बेबी है वो इनमें से किसी एक थेरेपी के ऊपर डिपेंड है। तो हमें बताना है कि ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम जो है वो इनमें से कौन सी थेरेपी का कॉम्प्लिकेशन हो सकता है। Option number A is immunotherapy, option number B is chemotherapy, option number C is phototherapy and option number D is radiation therapy. तो यहाँ पर हमें बताना है कि ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम जो है इसे हमें मॉनिटर, इसे हम मॉनिटर कर रहे हैं, तो हमें बताना है कि पेशेंट को कौन सी थेरेपी जो है वो चल रही है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number C phototherapy. जो बेबी है वो फोटोथेरेपी पर है, इसलिए जो बेबी को है ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम के लिए हम मॉनिटर कर रहे हैं, क्योंकि जो फोटोथेरेपी है अगर इसे लॉन्ग टर्म तक यूज़ किया जाए तो इसका जो कॉम्प्लिकेशन होता है वो ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम होता है। ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम में क्या होगा कि स्किन है उसमें डार्क ग्रे ब्राउन पिगमेंटेशन हमें देखने को मिलता है, स्किन में, म्यूकस मेम्ब्रेन में और यूरिन में। तो ये फोटोथेरेपी का जो है कॉम्प्लिकेशन है ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम। तो हमें ब्रॉन्ज बेबी सिंड्रोम को मॉनिटर करना है यदि बेबी जो है वो फोटोथेरेपी पे है उस कंडीशन में। उसके बाद पूछा गया है which among the following drug is used in case of nocturnal enuresis, bed wetting and chronic pain. यहाँ पर हमें पूछा गया है कि पेशेंट को कौन सी जो है ड्रग देना है यदि जो बेबी है वो नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस या बेड वेटिंग की कंडीशन है और क्रॉनिक पेन है चाइल्ड को, तो यहाँ पर हमें कौन सी मेडिकेशन हम पेशेंट को दे सकते हैं। Option number A is imipramine, option number B is phenelzine, option number C is selegiline and option number D is bupropion. तो यहाँ पर हमें बताना है कि हम पेशेंट को नॉक्टर्नल एन्यूरेसिस या बेड वेटिंग वाली कंडीशन में कौन सी ड्रग देते हैं।
तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number A imipramine. Imipramine जो है ये एक ट्राईसाइक्लिक एंटी डिप्रेसेंट मेडिकेशन है और इसे और ये पैरासिम्पैथेटिक नर्वस सिस्टम पर वर्क करती है, जिसके कारण जो है बेड वेटिंग वाली कंडीशन में हम पेशेंट को दे सकते हैं। उसके बाद पूछा गया है rule of ten is used for, यहाँ पर पूछा गया है रूल ऑफ टेन हम किस चीज़ के लिए यूज़ करते हैं। Option number A is cleft lip, option number B is T E F tracheoesophageal fistula and option number C is imperforate anus and option number D is C H D congenital heart disease. तो यहाँ पर हमें बताना है कि जो रूल ऑफ टेन है वो कौन सी कंडीशन के लिए यूज़ किया जाता है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number A cleft lip. Cleft lip वाली कंडीशन में रूल ऑफ टेन को देखा जाता है। रूल ऑफ टेन में जो है यहाँ पर हम देख लेते हैं कौन कौन सी चीज़ें जो है देखी जाती है। जब भी अगर क्लेफ्ट लिप वाले पेशेंट की सर्जरी होने वाली रहती है तो रूल ऑफ टेन को पहले डिटेक्ट किया जाता है, जिसमें कुछ चीज़ें देखी जाती हैं। जैसे जो इन्फेंट है उसका वेट देखा जाता है कि जो इन्फेंट है उसका वेट टेन एल बी एस तक कंप्लीट रहना चाहिए। टेन वीक ओल्ड जो है चिल्ड्रन की जो एज है वो टेन वीक ओल्ड होना चाहिए। हीमोग्लोबिन वैल्यूज़ जो है वो भी टेन ग्राम रहना चाहिए और वाइट ब्लड सेल काउंट जो है वो एटलीस्ट टेन थाउजेंड से लेस देन रहना चाहिए। तो इस कंडीशन में यदि ये क्राइटेरिया फॉलो कर रहा होता है इन्फेंट तभी हम पेशेंट की सर्जरी जो है वो परफॉर्म करते हैं। तो यहाँ पर रूल ऑफ टेन में यहाँ पर वेट जो है वो ध्यान रखना है टेन एल बी एस, एज याद रखनी है ten week old, haemoglobin values रहेगी ten gram and W B C count जो है वो लेस देन टेन थाउजेंड रहना चाहिए। तो यहाँ पर रूल ऑफ टेन के अकॉर्डिंग जो है तभी सर्जरी परफॉर्म की जाती है। उसके बाद पूछा गया है which condition occur due to the congenital absence of parasympathetic ganglionic nerve cell in the colon. यहाँ, यहाँ पर पूछा गया है कौन से टाइप की ऐसी कंजेनाइटल एबनॉर्मेलिटी है जिसमें पेशेंट जो रहेगा, चिल्ड्रन जो रहेगा, उसके पैरासिम्पैथेटिक गैंग्लियोनिक नर्व सेल्स जो हैं वो कोलोन में एब्सेंट रहती हैं। तो यहाँ पर हमें डिसीज कंडीशन का नाम बताना है, ऐसी डिसीज कंडीशन जिसमें कोलोन में पैरासिम्पैथेटिक गैंग्लियोनिक नर्व सेल्स क्या हैं, कंजेनाइटली एब्सेंट हैं। तो यहाँ पर ऑप्शंस दिए गए हैं। Option number A is volvulus, option number B is intestinal obstruction, option number C is meconium ileus and option number D is Hirschsprung disease. तो यहाँ पर हमें बताना है कि congenital parasympathetic ganglionic nerve cell colon में एब्सेंट है तो ये कौन सी कंडीशन होगी।
तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number D Hirschsprung disease. Hirschsprung disease को ही मेगा कॉलोन भी कहा जाता है और इस कंडीशन में क्या होता है कि ये जो सिग्मॉइड कॉलोन वाला रीजन रहता है यहाँ पर पैरासिम्पैथेटिक गैंग्लियोनिक सेल्स जो रहती हैं वो एब्सेंट हो जाती हैं, जिसके कारण जो स्टूल है वो पास नहीं हो पाता है। तो ये एक प्रकार की कंजेनाइटल एबनॉर्मेलिटी है और इसे हिर्शस्प्रंग डिसीज कहा जाता है। उसके बाद पूछा गया है cleft lip surgery is done at, यहाँ पर पूछा गया है क्लेफ्ट लिप सर्जरी कौन से मंथ में कराई जाती है। Option number A is birth के टाइम पर कर सकते हैं, option number B is six to nine month में कर सकते हैं, या फिर ऑप्शन नंबर सी से थ्री टू सिक्स मंथ के अंदर अंदर कर सकते हैं, या फिर option number D nine to twelve month की एज पर करते हैं। तो यहाँ पर हमें क्लेफ्ट लिप की सर्जरी बतानी है, कौन से मंथ पर क्लेफ्ट लिप की सर्जरी परफॉर्म की जाती है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number C three to six month, at least three to six month complete होने पर उस टाइम पर क्लेफ्ट लिप सर्जरी परफॉर्म की जाती है। उसके बाद पूछा गया है W H O R S packet include following except. यहाँ पर पूछा गया है डब्ल्यू एच ओ का जो ओ आर एस का पैकेट होता है उसमें इनमें से कौन सी चीज़ नहीं होती है, एक्सेप्ट बताना, इसे छोड़कर ये सभी प्रेजेंट होते हैं। Option number A is a sodium chloride, option number B is potassium chloride, option number C is calcium carbonate and option number D is glucose anhydrous. तो हमें बताना है कि जो डब्ल्यू एच ओ के अकॉर्डिंग ओ आर एस का पैकेट होता है उसमें इनमें से कौन सी चीज़ प्रेजेंट नहीं होती है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number C calcium carbonate. Calcium carbonate ORS के पैकेट में प्रेजेंट नहीं होता है। Sodium chloride, potassium chloride and glucose anhydrous जो है ये ओ आर एस में प्रेजेंट रहता है। ओ आर एस का फुल फॉर्म होता है ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन। उसके बाद पूछा गया है cleaning the airway of newborn baby involves all activities except. यहाँ पर पूछा गया है कि यदि एक न्यू बॉर्न है उसके एयरवे को क्लीन करना है तो इसमें ये सभी चीज़ें इन्वॉल्व हो सकती हैं सिर्फ एक एक्टिविटी को छोड़कर। Option number A is positioning of the baby with head low. Baby को हम पोजीशन देंगे जिसमें हेड को लो करना है नीचे की तरफ। Option number B is gentle suctioning to remove mucus. हम जेंटल सक्शन करके म्यूकस को रिमूव कर सकते हैं।
Option number C is resuscitation and option number D is tapping the chest. Chest को टैप करना है। तो यहाँ पर हमें बताना है कि न्यू बॉर्न का हम क्या कर रहे हैं, एयरवे क्लीन कर रहे हैं, तो उसमें हम ये सभी एक्टिविटीज़ कर सकते हैं, सिर्फ किसी एक एक्टिविटी को छोड़कर। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number C resuscitation. Resuscitation हमें परफॉर्म नहीं करना है। रिसक्सीटेशन कब किया जाता है? जब जो न्यूबॉर्न रहता है उसका अपगार स्कोर फोर से कम आता है, उस कंडीशन में रिसक्सीटेशन परफॉर्म किया जाता है। यदि हमें नॉर्मल एयरवे को क्लीन करना है तो या तो हम बेबी को पोजीशन दे सकते हैं, जेंटल सक्शनिंग कर सकते हैं या फिर चेस्ट पर टैपिंग कर सकते हैं, लेकिन रिसक्सीटेशन नहीं करना है। उसके बाद पूछा गया है toilet training should be started for a baby at the age of. यहाँ पर पूछा गया है कि टॉयलेट ट्रेनिंग कितनी एज पर स्टार्ट कर देनी चाहिए। Option number A is infant, option number B is toddler, option number C is pre schooler and option number D is school age. तो यहाँ पर हमें बताना है कि टॉयलेट ट्रेनिंग जो है वो कब स्टार्ट कर देनी चाहिए बेबी में। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number B toddler. Toddler वाली एज कंप्लीट होने पर टॉयलेट ट्रेनिंग जो है वो बेबी में स्टार्ट कर सकते हैं। उसके बाद पूछा गया है A newborn cry vigorously and extremities are pink which not required in such condition. यहाँ पर पूछा गया है कि एक न्यूबॉर्न है जो कि क्राई कर रहा है और उसकी एक्सट्रीमिटीज़ का कलर जो है वो पिंक हो गया है, तो इसमें से हमें कौन सी कंडीशन जो है वो रिक्वायर्ड नहीं है जो कि हमें नहीं करना चाहिए। Option number A is wiping the body, body को वाइप कर सकते हैं। Option number B is covering the body, option number C is nasal clearing कर सकते हैं, option number D is oxygen therapy. तो इसमें से हमें कौन सी चीज़ को नहीं करना है which is not required in such condition.
तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number D O two therapy है, क्योंकि हमें जो न्यूबॉर्न है उसे O2 therapy नहीं देनी है, क्योंकि यहाँ पर बताया गया है कि जो एक्सट्रीमिटीज़ है उनका कलर कैसा है, पिंक कलर शो हो रहा है। तो पिंक कलर शो हो रहा है तो इसलिए हम ऑक्सीजन थेरेपी नहीं देंगे। अगर यहाँ पर ब्लूइश डिस्कलरेशन या साइनोसिस लिखा होता तो वो इंडिकेट करता कि चाइल्ड को क्या हो रही है, ऑक्सीजन की कमी हो रही है, लैक ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, तो उस कंडीशन में हम पेशेंट को O2 therapy दे सकते थे। लेकिन यहाँ पर पिंक कलर दिया हुआ एक्सट्रीमिटीज़ का, तो उस कंडीशन में हमें ऑक्सीजन थेरेपी नहीं देना है। उसके बाद पूछा गया है reddish discolouration of an area over the skin in newborn is called. यहाँ पर पूछा गया है कि जो एक न्यूबॉर्न है उसकी स्किन के ऊपर रेडिश डिस्कलरेशन हमें देखने को मिल रहा है, तो वो इनमें से कौन सी कंडीशन इंडिकेट करेगा। Option number A is lanugo, option number B is milia, option number C is nevus flammeus and option number D is vernix. तो यहाँ पर हमें बताना है कि रेडिश डिस्कलरेशन स्किन में यदि देखने को मिल रहा है तो वो कौन सी कंडीशन हो सकती है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number C nevus flammeus. Nevus flammeus वाली कंडीशन कहा जाता है रेडिश डिस्कलरेशन। यहाँ पर आप देख सकते हैं इमेज में इस तरीके का रेडिश डिस्कलरेशन देखने को मिलता है। A large reddish purple discoloration of the face or neck usually not elevated above the skin called nevus flammeus और port wine stain, और इसे पोर्ट वाइन स्टेन भी कहा जाता है। इस तरीके के यदि रेडिश डिस्कलरेशन देखने को मिल रहा है फेस और नेक पर, इसे नेवस फ्लेमस कहा जाता है। बाद नेक्स्ट क्वेश्चन में पूछा गया है lack of oxygen in newborn may cause. यहाँ पर पूछा गया है कि यदि न्यूबॉर्न में ऑक्सीजन की कमी हो रही है तो उसके लिए हम यहाँ पर कौन सी टर्म को है जो यूज़ करते हैं। Option number A is asphyxia, option number B is dysphagia, option number C is dyspepsia and option number D is acyanosis. तो यहाँ पर हमें बताना है कि lack of oxygen in newborn, newborn में ऑक्सीजन की कमी के लिए कौन सी टर्म यूज़ की जाती है। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number A asphyxia. Birth asphyxia वाली कंडीशन होती है न्यूबॉर्न में यदि लैक ऑफ ऑक्सीजन हो रहा है, ऑक्सीजन का लेवल डिक्रीज हो रहा है उस कंडीशन में। उसके बाद पूछा गया है which symptoms verify anorectal anomaly in childrens. यहाँ पर पूछा गया है कि इनमें से कौन सा सिम्टम इंडिकेट करेगा कि जो न्यूबॉर्न है उसमें एनोरेक्टल मालफॉर्मेशन है या एनोरेक्टल एनामोली प्रेजेंट है। Option number A is abdominal distension, abdomen में डिस्टेंशन देखने को मिलेगा।
Option number B is all of these, option number C is meconium in urine, urine में मेकोनियम प्रेजेंट रहेगा, या फिर ऑप्शन नंबर डी वॉमिटिंग, या फिर चिल्ड्रन को वॉमिटिंग होगी। तो यहाँ पर इसका जो राइट आंसर है that is option number C meconium in urine. यदि यूरिन के साथ मेकोनियम भी प्रेजेंट है, मेकोनियम जो है न्यूबॉर्न में स्टूल को मेकोनियम कहा जाता है, तो यदि मेकोनियम प्रेजेंट है यूरिन के साथ साथ तो वो क्या इंडिकेट करेगा कि जो न्यूबॉर्न है उसमें एनोरेक्टल एनामोली की कंडीशन हो सकती है। एनोरेक्टल एनामोली मतलब जो एनस और रेक्टम है वो मालफॉर्म रहता है, अच्छे से डेवलप नहीं हो पाता है, उस कंडीशन को एनोरेक्टल एनामोली कहा जाता है। उसके बाद पूछा गया है how much potassium chloride is present in an oral rehydration solution. यहाँ पर पूछा गया है कि ORS में, ओरल रिहाइड्रेशन सॉल्यूशन में पोटेशियम क्लोराइड का अमाउंट कितना रहता है। Option number A is 3.5 gram, option number B is 1.5 gram, option number C is 2.9 gram and option number D is 2.5 gram. तो यहाँ पर हमें बताना है कि ORS में पोटेशियम क्लोराइड का अमाउंट कितना रहता है। तो यहाँ पर इसका जो इसका जो राइट आंसर है that is option number B 1.5 gram. Potassium chloride का जो लेवल है ORS में वो 1.5 ग्राम रहना चाहिए। यहाँ तो यहाँ पर हम पहले कंपोजिशन देख लेते हैं एंड कंसंट्रेशन अलग है। तो यहाँ पर इंग्रेडिएंट्स रहेंगे sodium chloride 3.5 gram per litre, potassium chloride 1.5 gram per litre, trisodium citrate anhydrous 2.9 gram per litre, glucose anhydrous 20 gram per litre. और यहाँ पर कंसंट्रेशन भी देख सकते हैं, सोडियम का concentration 90 millimole per litre, potassium का concentration 80 millimole per litre, citrate का concentration 10 millimole per litre and glucose का 111 मिलीमोल पर लीटर। और ऑस्मोलैरिटी यदि पूछी जाए तो 311 ऑस्मोलैरिटी रहना चाहिए। तो जो कंपोजिशन चार्ट है इससे रिलेटेड भी क्वेश्चंस जो हैं एग्जाम में पूछे जाते हैं। तो आज के वीडियो में हमने नर्सिंग कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस डिस्कस किए हैं। यदि आप और क्वेश्चंस देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल पर प्लेलिस्ट क्रिएट की हुई है MP nhm staff nurse के लिए, वहां पर जाकर आप और क्वेश्चंस देख सकते हैं। और यदि आप MP nhm staff nurse के लिए प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर की PDF purchase करना चाहते हैं तो कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहां पर कॉन्टैक्ट करके आप PDF purchase कर सकते हैं। Thank.